प्रणाम स्वागत है आपका ओशुज एंटेरो के इस एपिसोड में इस एपिसोड में हम बात कर रहे हैं कार्ड ओफ स्लोइंग डाउन के बारे में और स्लोइंग डाउन को हम कंपेर कर रहे हैं नाइट ओफ पेंटिकल्स के साथ तो slowing down को समझने से पहले night of pentacles को थोड़ा समझेंगे चारो nights में सिरफ एक night ऐसा है जिसका घोड़ा जो है बिलकुल स्थिर है जो move नहीं कर रहा घोड़े को जो है हम moment के लिए जो है signify करते हैं कि जहां पर जो है कोई एक process चल रहा है जहां पर एक moment शो करी गई है लेकिन night of pentacles के अंदर जो है हमने घोड़े को बिलकुल रोक दिया जिसका ये अर्थ है कि एक ऐसी स्थिती आ गई है कि जहां पर आपको जो चाहिए था वो मिल गया है एक overflow की state कह सकते है कि ये night बिन पहुंचे ही अपनी मंजल पे पहुंचा हुआ है कि जैसे कहीं जाने की जूरत नहीं है और जिस कार्ट के साथ हम इसको compare करने जा रहे हैं slowing down के साथ वो इसके साथ बहुत से टिक बैठता है क्योंकि slowing down के अंदर भी हम life की जो speed को घटाने की बात कर रहे हैं और night of pentacles के अंदर जो है हमारे को जो message आता है night of pentacles का वो ये कि आपके पास ये pentacle की power है ये शक्ती है जो की अभी और यहीं उपलब्ध है जिसका उप्योग करके आप अपने जीवन में जो भी manifest करना चाहते है in terms of money, finances इस संसार में जो भी वस्तु आपको चाहिए night of pentacles आपके पास वो शक्ती की तरह है आपके पास एक वर्दान की तरह है जो आपका desire पूरा करते का तो ये छोटी सी explanation थी night of pentacles की आईए बात करते हैं card of the slowing down की card of slowing down अपने आप में एक बहुत beautiful card है card का अगर pictorial देखें तो pictorial है वहाँ पे हमने एक कछुए को दिखाया और कछुए का जो symbol है वो symbol है longevity का wisdom का intelligence का और protection का कछुए अपने आप में एक ऐसा प्राणी है जो अपना घर अपने साथ लेके चलता है सूफी इसको खाना बदोष बोते हैं सूफी कहते हैं कि हम खाना बदोष है हमारा घर जो है हमारे कंदे पर है तो सबसे पहला message जो है slowing down में आता है कि आपका घर आपके भीतर है कि अपने घर को जो है बहार मत खोजना आपका घर जो है आप खुद है जब भी आप अपने आपको समेट लेंगे अपने घर में आपस चले जाएंगे और दूसरा मेसेज जो स्लोइंग डाउन में आता है वो ये कि लाइफ के अंदर आप भागे जा रहे हैं कुछ पाने के लिए, कुछ एचीव करने के लिए जिसके कारण जीवन को जीना भूल गए है जिस धन को आपने कमाना शुरू किया था अब उसको कमाने में इतने वैस्त हो गए हैं कि ये भूल गए हैं कि कमा क्यों रहे हैं वो चीज़े जिनके लिए आप पागलों की तरह भाग रहे हैं उनके लिए वो चीजे जब आपके पस आ भी जाती हैं उसके बावजूद भी आप रुक नहीं पाते हैं एक संसार की एक अंदी दोड़ के अंदर आप बस भागे चले जा रहे हैं कार्ड अफ स्लोइंग डाउन का सबसे ब्यूटिफल मेसेज है कि जीवन में आप अभी और यहीं हो जाएं इसी शन में इस शन में सब कुछ है इस शन में आपका पूरा होना है इस शन में आपका घर है इसलिए गुरु ओशो कहते हैं अपनी लाइफ को थोड़ा स्लोडाउन कर लो थोड़ा सा देख लो कि क्या हो रहा है तुमारे जीवन में कि क्या घट रहा है तुमारे जीवन में कि क्या मिस कर रहे हो तुम अपने जीवन में वो कहते हैं ध्यान ही एक मातर रस्ता है जिसके कारण जो है कि आपको जो है सही मार्ग मिलेगा और धिहान का पर्पस यह है कि यह जो आप भागे जा रहे हैं यह जो आपकी लाइफ अतनी स्पीड में है धिहान आपकी यह जो श्मुति ब्रेक लगाता है और आपको क्छुद से मिल वाता है . और वो यह भी कहते हैं, कि ध्यान के साथ चिपक में जाना, किसी वीधी के साथ चिपक में जाना, ध्यान की क्वालिटी को समझना, ध्यान की क्वालिटी को अपने जीवन में उतारना, और एक बार ध्यान की क्वालिटी तुम्हारे जीवन में उतर जाए, तो उसके बाद कि ध्यान कुछ ऐसा नहीं है जो आपने एक घंटा कर लिया और बात खत्म हो गई कि सुबह निप्टा दिया और बात खत्म हो गई नहीं ध्यान जो है एक 24 घंटे चलने वाला प्रोसेस है ध्यान जो है एक तरह का लाइफ स्टाइल है जिसको कहें वान उब बेस्ट लाइफ स्टाइल्स थोड़ा अपने जीवन को ध्यान से देखने की बात है जिन चीजों को आप इतना बेहोशी में करते हैं उसको थोड़ा सा बस उसमें होश लाने की बात है मैंने सुना है मुल्ला नसरुदीन अपने घदे के उपर बहुत तीजी से भागा जा रहा था उसके दोस्तों ने उसको पीछे से अवास लगाई और पूछा मुल्ला इतनी जल्दी में कहा जा रहे हो मुल्ला ने घदे पर बैठे बैठे ही जवाब दिया मैं अपने घदे को ढूण रहा हूँ यही हालत जो है हमारी भी है कि हम अपने घदे के उपर बैठकर इतनी तेजी से जा रहे हैं और उसको ढूण रहे हैं जिसके उपर अल्रेडी हैं तो ध्यान की कॉलिटी जो है आपके जीवन में उतर जाए कि आपके हर कारे में कि आपके हर होने में कि आपके हर क्रते में ध्यान की छाप बहुत घहरी चले जाए और जब आप ध्यान के साथ अपने जीवन को जीते हैं उसमें एक सुन्दरता घटनी शुरू होती है तब हम कहें कि आपके जीवन का असली फूल खिलना शुरू होता है कि फिर जब आप खाओ, पीओ, सो, कुछ भी करो वो ऐसा हो जाए क्रत्य कि आप प्रबु को भोग लगा रहे हैं कि इसको इतना प्रेम दे दो, इतना प्रेम दे दो जब हो बेख्याली से यारी दोस्त बना कर दुश्मनी को चुना, धन कमाया सुख के लिए पर पैसा आया हातों में तो चिंता संख खुशी भी छूटी पीछे सत्ता और शहुरत की दोड में, नाम कमाया क्या मिला अंत में नाम तो सब जाने पर सुख कहां, शक्ती हाताई इस्तमाल किस पर करें अचेतन मन से सब कड़वा हो जाता, हर बात में जहर, हर रंग फीका पड़ जाता जागरुक बन, तोड़ ये चक्र, सजग होकर ही तो समझ में आएगा सुख दीरे चल सजगता से जी, बुद का दिया ग्यान यही तो आप अपने जीवन को इतने बेहोशी में जी रहे हैं कि जब तक कि आप जो है इस मुमिंट में नहीं आएंगे जब तक कि आप एक कौशे स्टेट में नहीं आएंगे तब तक जीवन में अंधिरा रहेगा जीवन जो आपको दौलत देना चाहती है वो तब तक नहीं दे पाती तो आप भाग दोड़ करके जो है बहुत कुछ जो है अपने जीवन में इकठा कर लेते हैं लेकिन आप उसको जीते कब हैं यह सवाल आपको अपने आप से पूछना है कि क्या आप अपने जीवन को जो है ठीक से जी पा रहे हैं कि जिन चीजों के लिए आप भागते थे वो अब जो मिल गई हैं आपको क्या आप उसको अप अप्रिशेट कर सकते हैं तो जब तक कि आपने जीवन के पुराना पैटरन नहीं तोड़ना शुरू करते हैं जब तक कि आपके अंदर वो जो एक आउटमाईजेशन है जब तक आपके अंदर वो एक रॉबोट जो बैठा हुआ जिस तरह से चीज़े कर रहा है जब तक कि वो slow down नहीं हो जाता जब तक कि वो आपके control में नहीं हो जाता तब तक जीवन अंधेरे में रहेगा और छोड़ी छोड़ी चीजे जो हैं आपको consciousness के साथ जोड़ सकती हैं अपने जागरण के साथ जोड़ सकती है जैसे कि आप हो सकता है दूमरपान के साथ बहुत जादा चुड़े हो और एक दिन में जो है बहुत सारी सिगरेट पी जाते हो तो ऐसा बड़ा डिफिकल्ट होगा कि आप आज के दिन ही जो है उस स्मोकिंग को जो है क्विट कर दें लेकिन एक यह है कि आप उस प्रोसेस को थोड़ा सा जागरण के साथ करना शुरू करें कि जब भीतर से जो है स्मोकिंग की एक अंदर से तलफ आपको लगी तो पहले क्या होता था कि आप अनकॉंशिसली जो है अपने जेब से वह पैकिट निकालके जो है उस सिगरेट को पी जब जैसी वह तलफ उठेगी जैसी वह ड़िजार उठेगा सिगरेट पीने का तो आप इस काम को थोड़ा जागरण के साथ करना है तो इस बार जो है जब आप सिगरेट की डबी अपने हात में लें तो एक दम से उसको खोल मत दे इसको देखें, उसको निहारें, उसको लेकिन इस सारे प्रोसेस को जो है इतने relaxation के साथ करें . कि आपका यह जो यंत्र है एक वो जो आपके अंदर जो है एक automation जो क्रियेट हो गई है एक पाटरन जो क्रियेट हो गया है उसको तोड़ना शुरू कर देगा और ये pattern तूटना बहुत जरूरी है फिर बहुतों के साथ जो है anger issues होते है क्रोध का कि एकदम से जो है क्रोध जो है उनको अंधा बना देता है कि वो realize नहीं कर पाते कि कैसे जो है वो क्रोध के अंदर जो है चले गए और फिर बाद में जो है इसको लेके पच्टाते है क्रोध में वो जो तहसनेस जो कर देते हैं अपनी जिन्दगी को उसके लिए जो है फिर अंदर से जो है एक अंदर regret create होता है repent, एक repentance आती है तो बहुत important है कि क्रोध जो हो गया अब उसके लिए repent एक तो नहीं करना उसके लिए जो है पस्टाताप नहीं करना तो इस pattern का तूटना जो है बहुत ज़रुई है लेकिन ये habits जो है इतनी unconscious हो चुकी है कि आपको पता ही नहीं चलता कि कब उसमें जो है आप indulge हो जाते हैं कि कब उसके अंदर जो है आप अपने आपको लिप्त पाते हैं और फिर बाद में जो है इस चीज का बीतर से पस्टाताप करते हैं तो एट लीस्ट जो पहला step है उसको ठीक से ले लिजए कि कम से कम आप repent मत करिए कि आप उसके लिए guilty मत फील करिए कि उसको लिए अपनी गलती मत महसूस करिए important यह है कि जब भी वो act जो है आपके साथ घट रहा है अपनी consciousness के साथ जो है उसमें उतर जाए आपके अंदर जो एक pattern है जो आपको जो है unconscious level पे ले जाता है और आपको जो है बहुशी में इन सब में डाल देता है अब सरफ important यह है कि अब आप इससे लड़ना बंद करते कम से करों कि क्रोध का भी स्विकार है काम वासना का भी स्विकार है और जब next time जो है जब यह बात उठेगी तो भीतर से guilty नहीं महसूस करना भीतर कोई लड़ाई नहीं करनी है उसके प्रती जतना आप relax रहेंगे, जतना आप kाम रहेंगे, जतना आप शांती में रहेंगे उतना आप देखेंगे कि यह भाव आएगा और चलत हाएगा आप देखेंगे जब भी क्रोध उठा जब भी काम वासना उठी वो उठी तब आप जब बेहोश थी जब आप अपने स्थान पे नहीं थे और एक ही चीज़ important है कि जब आपने कुछ जीना है तो जाक के जीना है उतना जो है आप उस भीतर से एक छोट इसे भाव को देख पाएंगे जहां से यह सब कुछ चीज़े trigger होती है तो जैसी वो trigger point आपको देख जाता है अब उससे लड़ना नहीं है ना उसको suppress करना है और ना ही उसके भोग में जाना है important यह है कि उसको simply जो है एक बहुत relax वे से उसको देखना है आप देखेंगे कि एक उर्जा उठी है अब आपका जो unconscious pattern है उस उर्जा को खर्च कर देना चाता है लेकिन आप भी दर से जितने relax रहेंगे होश रहेगा आप देखेंगे वो उर्जा आपको और होश पूर्ण कर गए और जगा गई एक बार की बात है एक सूफी संथ के पास एक आदमी मिलने आया उस वक्त वो सूफी नदी के पास बैटके चाय पी रहा था उस आदमी ने कहा कि मैं लाइफ में और आगी कैसे बढ़ सकता हूँ और पैसा कैसे कमा सकता हूँ और popular कैसे हो सकता हूँ सूफी ने उसको एक खाली कप उसके हाथ में दिया और उसमें चाय ढालना शुड़ू करा और वो ढालते रहे और वो इतना ढाल दिया कि चाय उसमें से बहर आने लग गए तो साथमे ने का रूखो रूखो यह क्या कर रहे हो मेरा कब भर छुका है तो सूफी ने का exactly तुमारा कब भर चुका है तुम्हारी जिन्दगी में तुमने अपने आपको इतना बढ़ लिया है। तुमने अपनी लाइफ को इतना fast कर लिया है। कि अप तुमें slow down करने की जरूष either करने है। अब इसमें और मत बहो आप इसको थोड़ा slow down कर लो। और यही message आपके लिए भी हैet कि अपनी लाइफ को जो है जतना श्लो डाउन कर सकें जतना उस कछुए की तरह जो है अपनी जिन्दगी को जी पाएं आप अपने जीवन को एक बहुत सुन्दधंग से जी पाएंगे जीवन का ये जो गिफ्ट है उसको जी पाएंगे तो इस वीडियो का मैं यहीं अंत करता हूँ तैंक यू सो मच पर वाचिंग प्रणाम